गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं Payal Mittal आपका हिंदी कक्षा में स्वागत करती हूँ। आज हम कक्षा छः Hindi 1 के व्याकरण में पाठ तीन शब्द विचार का अध्ययन करेंगे। जैसा कि बच्चों, मैंने पहले वीडियो में आपको शब्द विचार की परिभाषा, शब्दों के प्रकार, शब्दों की उत्पत्ति, उसका विभाजन तथा रचना के आधार पर शब्दों के भेद आदि समझाया था। अब हम आज उसी के आधार पर प्रश्न उत्तर करेंगे। तो आइए बच्चों, प्रश्न उत्तर करते हैं। प्रश्न नंबर एक, शब्द की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए। इसका उत्तर लिखेंगे, जिन वर्णों के समूह का कोई अर्थ होता है, जैसे जिन वर्णों को बोलने पर हमें कुछ बात समझ आती है उसे हम क्या कहते हैं? शब्द कहते हैं। या हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि वर्णों के मेल से बने स्वतंत्र सार्थक ध्वनि समूह को शब्द कहते हैं। अर्थात वर्णों को जोड़ जोड़ कर जब हम एक शब्द बनाते हैं, परंतु वह शब्द सार्थक हो, तभी वह शब्द कहलाता है, जैसे साइकिल। प्रश्न नंबर दो, सार्थक और निरर्थक शब्द में क्या अंतर होता है? तो इसका उत्तर है बेटा, सार्थक शब्द की परिभाषा करेंगे सबसे पहले हम। जिस शब्द से का अपना कोई अर्थ होता है उसे सार्थक शब्द कहते हैं। जैसे बिजली, कुर्सी, पुस्तक आदि। बिजली बोलने से हमें समझ आ गया कि हमें बिजली को देखना है या बिजली खोलनी है। कुर्सी, कुर्सी को सुनते ही हमें समझ आता है कि कुर्सी क्या होती है, बैठने के काम आती है। ऐसे ही पुस्तक को देखते ही हमें समझ आता है या पुस्तक को शब्द को पढ़ने पर यह समझ आ जाता है कि यह पुस्तक है। इस प्रकार यह क्या कहलाते हैं? सार्थक शब्द कहलाते हैं। और बच्चों, व्याकरण में केवल सार्थक शब्दों का ही महत्व होता है, बिना सार्थक शब्दों के कोई व्याकरण नहीं कहलाती।
इसी प्रकार इसका दूसरा प्रकार है निरर्थक। निरर्थक जैसा कि शब्द से ही दिख रहा है, नी लगा हुआ है, अर्थात सार्थक का उल्टा हो जाता है। निरर्थक का तात्पर्य है जिन शब्दों का कोई अर्थ नहीं होता उन्हें निरर्थक शब्द कहते हैं। जैसे मैंने बोला लीजबी, सिरकू आदि। अब लीजबी और सिरकू यह सुनकर कुछ शब्द अजीब से लगते हैं, इनका कोई अर्थ समझ नहीं आता और हमारे मन में यह प्रश्न उठता है कि ये क्या है। तो इसका तात्पर्य हुआ जिन शब्दों का कोई अर्थ नहीं होता, जो सुनने में भी कुछ अलग लगते हैं, जो हमें समझ में नहीं आते, या जिन शब्दों से अपनी बात समझाई नहीं जा सकती, ऐसे शब्द निरर्थक शब्द कहलाते हैं। प्रश्न नंबर तीन, शब्दों का वर्गीकरण किन किन चार आधारों पर किया गया है? प्रत्येक का नाम लिखिए। तो शब्दों का वर्गीकरण हम चार आधार पर करते हैं। कैसे? नंबर वन, उत्पत्ति के आधार पर। नंबर दो, रचना के आधार पर। और नंबर तीन, प्रयोग के आधार पर। और नंबर चार, अर्थ के आधार पर, जैसा कि आपने पाठ के माध्यम से भी पढ़ा था। अब करते हैं बेटा प्रश्न नंबर चार, प्रयोग के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं? तो प्रयोग के आधार पर शब्द के दो भेद होते हैं। पहला विकारी शब्द और दूसरा अविकारी शब्द। विकार मतलब जिसमें दोष होते हैं और अविकारी जिसमें कि कोई दोष नहीं होते। विकारी शब्द में क्या होता है? जो लिंग, वचन और कारक के कारण परिवर्तित हो जाते हैं वो विकारी कहलाते हैं। लेकिन अविकारी जिनमें लिंग, वचन और कारक के कारण कोई प्रभाव नहीं पड़ता, वो ऐसे ही रहते हैं, तो वो अविकारी शब्द कहलाते हैं। प्रश्न नंबर पाँच, रूढ़ और योगरूढ़ शब्द में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो योगरूढ़ रूढ़ शब्द है जिन शब्दों के टुकड़े कर दिए जाएं तो उनका कोई अर्थ नहीं होता, ऐसे शब्द क्या कहलाते हैं? रूढ़ शब्द कहलाते हैं। जैसे अब हम बोलते हैं छत, पुस्तक आदि, इनको हम तोड़ नहीं सकते, ये ऐसे ही रहते हैं, तो इन्हें हम रूढ़ शब्द कहते हैं।
दूसरा है योगरूढ़। योगरूढ़ शब्द है जो शब्द अपने सामान्य अर्थ को छोड़कर विशेष अर्थ को प्रकट करते हैं, उन्हें योगरूढ़ शब्द कहा जाता है। जैसे दशानन। अब दशानन को कैसे हम बना सकते हैं? दस है मुख जिसके, अर्थात रावण। दस मुख और किसी के तो होते ही नहीं है, रावण के ही है दस मुख। तो इसलिए यह बताया है उन्होंने कि अपने अर्थ को छोड़कर किसी तीसरे को बताता है, प्रधान बताता है, तो इसलिए यह योगरूढ़ कहलाता है। तो बच्चों, ये शब्द प्रश्न उत्तर हमने यहाँ पर पूरे कर लिए। अब आते हैं हम प्रश्न नंबर दो पर। प्रश्न नंबर दो में है, सही वाक्य के सामने सही तथा गलत वाक्य के सामने गलत का निशान लगाइए। इसमें पहला है, आलू राजस्थानी शब्द है। गलत है, सही है? ये गलत है, आलू राजस्थानी शब्द नहीं है। ख, यौगिक शब्द दो या दो से अधिक शब्दों से बने होते हैं। अब उन्होंने पूछा है कि ये बताइए कि यौगिक शब्द दो से बनते हैं या दो से अधिक शब्दों से, तो यह बिल्कुल सही है, तो इसमें हम राइट लगाएंगे। ग, उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के तीन भेद होते हैं। हमने कितने पढ़े थे बच्चों? हमने पढ़ा था उत्पत्ति के आधार पर चार भेद होते हैं। यहाँ पर इन्होंने बताया है तीन भेद होते हैं, तो इसलिए यह उत्तर गलत है। इसमें हम क्रॉस का चिन्ह लगाएंगे। घ, विपरीत अर्थ वाल बताने वाले शब्दों को विलोम शब्द कहते हैं। बिल्कुल सही बात है, विपरीत मतलब उल्टा, अर्थात उल्टा शब्द बताने वालों, अर्थ बताने वालों को विलोम शब्द कहा जाता है। तो यह पूरी तरह से सही है, राइट का निशान लगाएंगे। समान अर्थ प्रकट करने वाले शब्द पर्यायवाची कहलाते हैं। ये भी बिल्कुल सही है, क्योंकि जब एक से ही अर्थों को प्रकट किया जाता है उन्हें हम पर्यायवाची कहते हैं। तो इसका उत्तर भी बिल्कुल सही है, इसमें भी राइट का निशान लगा दीजिए। बच्चों, अब हम करते हैं प्रश्न नंबर तीन। निम्नलिखित शब्दों में से रूढ़, यौगिक और योग रूढ़ शब्द छांटकर लिखिए।
इन्होंने कुछ शब्द ऊपर दिए हुए हैं, तीन पार्ट दिए हैं, रूढ़, यौगिक और योग रूढ़। उसमें हमें ऊपर से देखकर यह भरना है कि कौन सा शब्द किस भाग में लिखना है। तो सबसे पहले बच्चों हम रूढ़ के शब्द लिखेंगे। रूढ़ में आता है मेहमान, वो शब्द आएंगे जिनके हम टुकड़े नहीं कर सकते। तो रूढ़ में लिखेंगे मेहमान, गाड़ी, पहाड़, बल, दीवार। अब आता है सेकंड यौगिक। यौगिक में लिखेंगे सेनापति, जिसमें कि हम टुकड़े कर सकते हैं। पहला जो होता है वो उसका प्रधान होता है, प्रमुख होता है, इसलिए ऐसे शब्द आते हैं सेनापति, बीमारी, दीवार। अब गा में करेंगे योगरूढ़। योगरूढ़ में बताया था अभी आपको कि जो क्या करता है, क्या करता है अभी योगरूढ़ में बताया था कि वो अपने अर्थ को छोड़कर विशेष अर्थ को प्रकट करता है। तो इसमें किसी तीसरा प्रधान होता है, इसलिए इसमें आएंगे दशानन, जलज, नीलकंठ, राजदूत आदि। तो बच्चों अब हम करेंगे प्रश्न नंबर चार। निम्नलिखित शब्दों में से तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशी शब्द छांटकर लिखिए। इसमें भी इन्होंने ऐसे ही बहुत सारे शब्द दिए हैं जिनको कि हमें इन्हीं के दिए हुए भागों में विभाजित करना है। एक दिया है तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशी। तो इसमें हम अलग-अलग लिखेंगे। तत्सम में कौन से आते हैं? जो संस्कृत के कहलाते हैं वो उसमें तत्सम में आते हैं। जैसे तत्सम में लिखेंगे मयूर, बालक। तद्भव, तद्भव में आएंगे दांत, आम, आग, दूध, मोर, नमक। अब आता है थर्ड पर देशज। देशज में देशी चीज़ों के नाम, जैसे कि हम पुराने उसमें बोला करते थे या हम आम बोलचाल की भाषा में घर पर भी बोलते हैं। तो इसमें आएंगे जूता, गाड़ी, खटखटाना, पैसा, लोटा, वायु, पेट।
अब आते हैं बच्चों विदेशी शब्द। विदेशी कौन से होते हैं? जो कि हमें दूसरे देश से प्राप्त हुए हैं, हमारी अपनी भाषा में नहीं आते, हमारे मानक शब्द में नहीं आते, मानक हिंदी में नहीं है। ये विदेशी शब्द आए हैं जिनको कि हमने अपनी हिंदी में मिक्स कर लिया है, अर्थात हम अब अपनी भाषा छोड़कर इनको अपनाने लगे हैं। तो वो कौन से शब्द हैं? कॉपी, चाय, पेंसिल, नमक, अलमारी, दुकान, चम्मच, बारूद। देखा ना आपने कैसे? क्योंकि कॉपी नहीं बोलते कभी भी, पुस्तिका बोलते हैं हिंदी में, चाय नहीं बोलते, पेय पदार्थ बोलते हैं। लेकिन जितने भी हमने ऐसे शब्द बोले हैं वो हमारे भारतीय शब्द ना होकर, हिंदी शब्द ना होकर कहाँ के हैं? विदेशी शब्द हैं, जिन्हें कि हम उनकी संस्कृति के साथ-साथ ऐसे शब्दों को भी अपनाते जा रहे हैं। तो बच्चों अब आता है प्रश्न नंबर पाँच। प्रश्न नंबर पाँच में आते हैं रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। तो पहला है वर्गों का समूह जिसका कोई अर्थ होता है रिक्त स्थान कहलाता है। तो इस रिक्त स्थान में क्या आएगा? वर्गों का वह समूह जिसका कोई अर्थ होता है वह शब्द कहलाता है। तो यहाँ पर लिखेंगे हम वह शब्द, पूरा ऐसे लिखेंगे, वह शब्द कहलाता है। दूसरा फिलअप है वाक्य में प्रयुक्त शब्द डैश या रिक्त स्थान कहलाते हैं। अब देखना है क्या आएगा इसमें, वाक्य में प्रयुक्त शब्द। जब वाक्य में जो शब्द आते हैं उन्हें हम, जैसे हमने क, मैं, ल अलग-अलग वर्ण बना के एक शब्द बना लिया और उसको अलग-अलग उसमें लिख दिया, हर शब्द आता रहेगा वाक्य में, तो हम उसे क्या कहते हैं? पद कहते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे वाक्य में प्रयुक्त शब्द पद कहलाते हैं। थर्ड, उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के रिक्त स्थान भेद होते हैं। हमने दो बार पढ़ लिया, उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के कितने प्रकार के भेद होते हैं? चार। तो यहाँ फिलअप में लिखेंगे हम चार भेद होते हैं। फोर्थ आएगा, विदेशी भाषाओं के प्रभाव से हिंदी भाषा में आए शब्द रिक्त स्थान कहलाते हैं। देशी से आएँगे तो क्या कहलाएँगे? देशज कहलाएँगे। लेकिन जब विदेशी भाषा से आए हैं तो क्या कहलाएँगे? ये तो बहुत सरल है, तो क्या कहलाएँगे? विदेशी शब्द कहलाएँगे। तो जब कोई व्यक्ति विदेश से आता है तो कहते हैं ना विदेशी आ गया, तो ऐसे ही शब्द भी जब विदेश में से आए हैं तो उन्हें हम क्या कहेंगे? विदेशी शब्द कहलाते हैं।
नंबर फाइव, प्रयोग के आधार पर शब्दों को रिक्त स्थान भागों में बांटा गया है। कितने भागों में बांटा है? शब्दों को कितने भागों में बांटा है? दो भागों में बांटा गया है। कौन कौन से दो भाग हैं वो? शब्दों को किन दो भागों में बांटा गया है? सार्थक शब्द और निरर्थक शब्द। ये बात बहुत अच्छे से ध्यान में रखनी है। नंबर सिक्स, रचना के आधार पर शब्दों के कितने भेद होते हैं? रिक्त स्थान भेद होते हैं लिखा है, तो कितने भेद होते हैं? रचना के आधार पर शब्दों के तीन भेद होते हैं। समझ आया? अभी पहले हमने पढ़ा था उत्पत्ति के आधार पर चार भेद होते हैं और रचना के आधार पर शब्दों के तीन भेद होते हैं। ये बात हमें बहुत अच्छे से ध्यान में रखनी है। तो बच्चों, आशा करती हूँ आपको यह पाठ बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब आपको ये सारी एक्सरसाइज और प्रश्न उत्तर अपनी कक्षा की कॉपी में करना है।